तो यार भाई आ चुका है मार्केट के अंदर हीरो ग्लैमर नया बाइक जो एक्सट्रैक के रूप में जाना जाता है। ये बाइक काफ़ी खास और काफ़ी दमदार बाइक है जो आज के इस वीडियो में देख पाओगे। पहले हम बात करते हैं हीरो शोरूम के जो रक्षा मोटर्स के बारे में। रक्षा मोटर्स के अंदर आपको इस शोरूम के अंदर ये बागोड़ा और जालोर के अंदर उपलब्ध है, जो आपको हर प्रकार के हीरो के मॉडल्स देखने को मिलेंगे, जो आप यहाँ कर परचेज कर सकते हो और अधिक जानकारी भी प्राप्त कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन दिए गए नंबर से आप इस शोरूम से कॉन्टैक्ट यानी कि कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और इस शोरूम के पीछे की साइड में आप जाओगे तो यहाँ पर आपको सर्विस का जो पूरा रूम है जो देखने को मिलेगा, जो आपको समय पर सर्विस देखने को मिलेगी, सर्विस मिलेगी इस नए बाइक्स में, तो ज़रूर कॉन्टैक्ट करिएगा। अब देखते हैं बिना कुछ देर किए हुए इस बाइक्स के बारे में जो ग्लैमर 2022 मॉडल में नया आया है। ये जो आप देख सकते हो इसके अंदर आपको डिजिटल मीटर देखने को मिलेगा। और अच्छी बात तो ये है कि इसके अंदर ब्लूटूथ कनेक्ट होता है, जो आप मैप वगैरह देख सकते हो, राइड करते हैं आप लोकेशन इसमें ट्रैक कर सकते हो। और इसमें दिया गया है मेन बात तो है आपको यानी कि यूएसबी का पोर्ट देता है, जो मोबाइल चार्ज भी कर सकते हो। इसके अंदर स्टैंड की लाइट है और जो इंजन की लाइट है वो सब कुछ इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। और काफ़ी अच्छा डिजिटल मीटर दिया गया है जिसके माध्यम से आपको निर्देश समय के अनुसार मिल सके। और आई थ्री एस का स्विच दिया गया है, आई थ्री एस सिस्टम दिया गया है, स्विच सारे देख सकते हो लाइट्स के वगैरह। और साथ में इसकी चाबी के बारे में बात करें तो हीरो की चाबी है ग्लैमर की एक्सट्रैक की, तो काफ़ी बढ़िया है। दो चाबी आपको देखने को मिलेगी उपलब्ध। और जैसे कि बात करें इसके बाइक के फ्रंट से तो वाइजर पर लगा हुआ इसका जो बेहतरीन लोगो जो काफ़ी एट्रैक्टिव बनाता है इस बाइक को। और ख़ास बात तो इसमें यह है कि एलईडी का प्रयोग किया गया है, जो टेल लाइट हेडलाइट दोनों में आपको एलईडी बल्ब देखने को मिलेंगे। और टर्न इंडिकेटर की बात करें तो इंडिकेटर में आपको सिंपली बल्ब देखने को मिलता है। लाइट्स कुछ इस डिज़ाइन में की गई है जो काफ़ी बेहतर क्वालिटी की है। और इसका कलर तो जैसे कि आप देख सकते हो ब्लैक एंड ब्लैक, ब्लैक वो काफ़ी बेहतर क्वालिटी का है। और जैसे कि बात करें यहाँ पर आपको स्विच देखने को मिलेगा स्टार्ट करने का। और दोस्तों जैसा कि इससे डिजिटल मीटर आगे आने के बाद में काफ़ी बेहतर लगता है बाइक, और हमें भी ऐसा महसूस होता है कि हम गाड़ी चला रहे हैं क्या बाइक चला रहे हैं, ऐसा कुछ महसूस होता है। और आप भी फील कर सकते हो डिजिटल मीटर तो डिजिटल मीटर होता है और काफ़ी अच्छे और सही जानकारी निर्देश देता है बाइक्स के जो डिजिटल मीटर। तो बात करें टर्न इंडिकेटर की तो इंडिकेटर में आपको बल्ब देखने को मिलेगा जैसा कि मैंने आगे ही भी बताया। और हेडलाइट में जैसा कि एलईडी का प्रयोग किया गया। और यहाँ पर भी आ, कर सकता था जो आ, कंपनी इसमें प्रोवाइड जो एलईडी के रूप में ये टर्न इंडिकेटर भी। और जैसा कि वाइजर वगैरह सब कुछ अच्छा दिया गया। और ग्लैमर जो साइड से लुक का प्रोफाइल देखे तो आपको काफ़ी ग्लैमर को थ्री में डिज़ाइन किया गया है और काफ़ी बेहतर क्वालिटी का है, जो काफ़ी मस्कुलर लग रहा है। और इसकी जो ब्लैक बॉडी है काफ़ी बेहतर लग रही है। और आई थ्री एस और मेंशन किया गया है। साथ में ही की को जैसा कि मैंने ऑन किया तो काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है मीटर।
और साइड की प्रोफाइल में जैसे कि बात करें तो यहाँ पर आपको एफआई का स्टिकर देखने को मिलेगा। इंजन पर हीरो की ब्रांडिंग की गई है और काफ़ी अच्छा प्रोवाइड करता है हीरो का इंजन भी। और बात करें टायर की तो ड्रम ब्रेक के अंदर ये वेरिएंट उपलब्ध है और इसमें ही ड्रम ब्रेक में ही आता है। और रिफ्लेक्टर दिया गया काफ़ी एट्रैक्टिव लगता है और टायर है अच्छी बाय चौक है। और साथ में बता दें पीछे के प्रोफाइल से इस बाइक को तो आप देख सकते हो, आपको टेल लाइट में भी एलईडी का प्रयोग देखने को मिलेगा, उपयोग प्रदान करता है इसकी की कंपनी। और जैसे कि बात करें इस मॉडल के बारे में तो ये 2022 मॉडल का काफ़ी बेहतरीन और फर्स्ट बाइक है जो काफ़ी बेहतर क्वालिटी का है। और ख़ास बात तो काफ़ी सारी आपको बताई दी है, तो अभी इसके बारे में बात करें इंजन के बारे में तो इंजन के एक सिलेंडर का इंजन आता है। और आपको जैसा कि बता दें तो इसका जो टैंक दिया गया है, टैंक दिया गया वो 10 लीटर का टैंक आता है जो आप पेट्रोल डाल सकते हो 10 लीटर तक। और इसके माइलेज की बात करें तो सिक्सटी फोर कंपनी प्रोवाइड करती है और हम मान सकते हैं सिक्सटी तक इसका माइलेज काफ़ी अच्छा और काफ़ी बढ़िया है, जो होंडा के एस पी वन ट्वेंटी फाइव के समतल उनके समान ही इस बाइक को मान सकते हो। थोड़ा बहुत तो डिफरेंट होता ही है हर बाइक में, लेकिन उनके जहाँ तक माने तो उस जैसा ही मान सकते हो होंडा की गाड़ी था। तो ये देखिए यहाँ पर जो नौ तीन दो हज़ार बाईस में इस बाइक को उपलब्ध करवाया गया, तो कंपनी 2022 मॉडल का ये बाइक है जो आप। और दोस्तों मेन बात रही है प्राइस के बारे में, तो प्राइस के बारे में ऑन रोड प्राइस में बताना चाहूँगा आपको। इसकी प्राइस है जो Glamour Xtec 125 सीसी का बाइक है, तो इस बाइक के अंदर आपको प्राइस देखने को मिलेगी हमारे बागोड़ा जालोर की ऑन रोड प्राइस है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़। तो इसमें कुछ थोड़ा बहुत डिफरेंट होगा, वो आप कांटेक्ट कर सकते हो डिस्क्रिप्शन दिए कॉन्टैक्ट नंबर से।